गुरुगराम न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि कोई खबर रहना जाए नमस्कार मैं हूं सुनिली आदव और आप देख रहे हैं गुरुगराम का पहला और नम्मर वन वेब न्यूज चैनल जहां दिखाई जाती हैं खबरें सिर्फ आपके शहर की गुरुगराम में आप अगर गाड़ी चलाते हैं बाइक चलाते हैं या स्कूटर चलाते हैं और आपको ट्रैफिक पुलिस के जवान रोकते हैं और आपसे वो मिस्भेव करते हैं तो आपको कैसा लगेगा इनी सब शिकायतों के बाद गुरुग्राम ट्रैफिक पुलिस ने एक नई मुहीम चलाई है और नई मुहीम ये है कि गुरुग्राम ट्रैफिक पुलिस के जितने भी जवान है उन सब को skill development की classes दी जा रही है ये classes गुरुग्राम के जो ट्रैफिक तावर है वहाँ पर RSO ओफिस में चलाई जा रही है और वहाँ पर जितने भी ट्रैफिक पुलिस कर्मी है उनको बकायदा ये सिखाया जा रहा है कि आप जब भी किसी ट्रैफिक वॉयलेटर को रोकेंगे तो उनसे किस तरह से आपको बिहेव करना है अकसर ऐसा देखने में मिलता है और ऐसी शिकायते भी आती है कि जब ट्रैफिक पुलिस के कर्मी किसी को रोकते हैं तो उनसे मिस्भेव करते हैं बत्तमीजी से बात करते हैं दरसल हरियाना की भाषा ही कुछ ऐसी है खड़ी बोली है कि अगर कोई हलकी सी उची आवाज में बोले तो सामने वाले को प्रतीद होता है कि वो उससे बत्तमीजी कर रहा है इनी सब चीजों में बदलाव लाने के लिए पबलिक और पुलिस के बीच एक अच्छा सामंजस से बिठाने के लिए इस मुहीम की शुरुवात की गई है और DCP ट्रैफिक के ओफिस में ये सब चीजें अब ट्रैफिक पुलिस के कर्मियों को सिखाई जा रही है ताकि जब किसी भी गाड़ी चलाने वाले को जो ट्रैफिक नियमों की अवेलना करता है उनको रोका जाए तो उनके साथ तहजीब से पेश आए और सामने वाले को ये भी ना लगे कि उससे कोई बत्तमीजी कर रहा है ये स्किल डेलोप्मेंट और हैल्थ को लेके हमारा ये प्रोग्राम हमने किया है समय समय बे हम करते रहते हैं लेकिन कोविड की वज़े से काफी दिनों से ये हो नहीं पाया था अब स्टार्ट किया है ये हमारे कॉंस्टेबल से लेके टी आइज तक सब को इसका क्लास में ये सब जनता के प्रती कैसा वैबार हमारा होना चाहिए ये सब सिखलाया जाता है और उसको theoretical भी और practical भी ये सब चीजें करके demo देके सिखाई जाती है ताकि उनका लंबी duty रहती है stress में ना आएं लोगों के साथ behavior उनका अच्छा हो और यहीं अपेक्षा हम जनता से भी करते हैं कि वो इनकी duty hours को देखके duty आपके प्रतिवन का समर्पन देखना चाहिए उनने और traffic नियमों की पालना करनी चाहिए ताकि उनका stress level भी ना बढ़े और आप लोग भी अपने गंतव इस्थान को अपनी मंजल पे ठीक से पहुँँ सके अच्छली इस तरह की हमें मिलती हैं सिकायते हैं तभी हम यह चाहते हैं कि हमारे और एक natural वो भी रहता है कि कुछ traffic में से बदलके दूसरे field में भी चले जाते हैं तब जब भी नए जवान हमारे पास आते हैं जडोज आते हैं तो हम यह skill development का program चलाते हैं ताकि वो अपने duty को भली बानती समझ सके और ground पे भी अपना effectively duty कर सके DCP traffic का कहना है कि इस तरह की classes समय समय पर लगाई जाती हैं ताकि जो नई भरतियां traffic police में होती हैं उनको इन सब skill development के बारे में बताया जा सके और सडकों पर जब वो किसी traffic violator को रोकते हैं तो उनसे तहजीब से पेशा हैं ऐसा नहीं है कि इस तरह की classes पहली बार हो रही हैं ऐसी classes पहले भी कई बार हो चुकी हैं गुरुग्राम police के जो बाकी जवाने जो थानों में काम करते हैं उनकी भी इस तरह की classes गुरुग्राम में पहले भी हुई है लेकिन लगातार इस तरह की प्रक्रिया जारी है ताकि जो नई भरतियां पुलिस में होती है उनको भी इस तरह की development classes का हिस्सा बनाया जा सके और उनको भी यह सिखाया जा सके कि उनको आम जनता से किस तरह पेशाना है गुरुग्राम ट्रैफिक पुलिस की जनता से भी अपील है कि जब उनको भी कोई ट्रैफिक पुलिस कर्मी रोकता है तो वो भी ट्रैफिक पुलिस कर्मियों के साथ संयम से पेश आए, तहजीब से पेश आए ताकि शहर की ट्रैफिक विवस्ता को ठीक तरीके से चलाया जा सके और जनता और पुलिस के बीच एक अच्छा सामन्ज से बिठाया जा सके इस खबर के बारे में आप हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर दीजेगा साती सात आप इस खबर को शेर जरूर कीजेगा ताकि जादा से जादा लोगों के पास सही जानकारी सही समय पर पहुँच पाए नमस्कार गुरुगराम न्यूज हर सोशल मीडिया प्लेटपोर्म पर है हमसे जुड़ने के लिए और अपने शेर की हर अपडेट्स पाने के लिए हमें अभी फोलो करें और बेल आइकन जरूर दबाएं अगर आपके इलाकी के कोई खबर कवर कराना चाहते हैं तो हमें इन नमरों पर अभी कॉल करें